नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco c31 है या कोई और मॉडल है पोको का, तो यहाँ पे आप ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग की सेटिंग कैसे कर सकते हैं मोबाइल में। तो फ़ोन में ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग करनी है तो यहाँ पे आप चले जाएंगे डायल पैड पे और यहाँ पे आप चले जाएंगे सेटिंग पे। कॉल रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे आप ऑन कर देंगे। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, ऑल कॉल, ऑल नंबर्स और सिलेक्टेड नंबर। ऑल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप चाहे सिम में नंबर सेव है नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सारे नंबर्स की कॉल रिकॉर्डिंग होगी। सिलेक्टेड नंबर पे सिर्फ और सिर्फ जो नंबर आप सेलेक्ट करेंगे उसी की कॉल रिकॉर्डिंग होगी। तो यहाँ पे आप सिलेक्टेड नंबर पे क्लिक करके कस्टम लिस्ट भी कर सकते हैं। आप कस्टम पे क्लिक करेंगे तो आप अपने हिसाब से ये प्लस पे क्लिक करके नंबर ऐड कर सकते हैं, चाहे वो कॉन्टैक्ट में से या कहीं से। आप बस क्लिक करेंगे तो वो ऐड हो जाएगा और ओके कर देंगे। बता देती हूँ, जैसे क्लिक करके यहाँ पे ओके का ऑप्शन है, ओके कर देंगे तो वो ऐड हो जाएगा। ये कस्टम हो गया। अभी तो फ़ोन में कुछ है नहीं तो इस वजह से नहीं आया। बाकी यहाँ पे अननोन आ जाता है। आप अगर चाहते हैं कि जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है सिर्फ उसकी कॉल रिकॉर्ड हो तो अननोन नंबर्स ऑन कर देंगे, या फिर आप डायरेक्टरी कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं इन सबको बंद कर दूंगी और यहाँ पे ऑल नंबर्स पे क्लिक कर लूँगी, किसी भी नंबर की कॉल रिकॉर्डिंग। तो यहाँ पे अब कोई भी नंबर आप डायल करेंगे, चाहे one nine eight one two one, जैसे ये कनेक्ट होगा इसको अलाउ कर देंगे। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग होनी स्टार्ट हो गई है। आप इसको यहाँ से बंद भी कर सकते हैं और कट कर देंगे। ठीक है, और कॉल रिकॉर्डिंग हो गई है। और कॉल रिकॉर्डिंग आपको यहाँ पे रिकॉर्डर में भी मिल जाती है और फाइल मैनेजर में भी मिल जाती है, तो दोनों जगह से आप सुन सकते हैं अगर फाइल रिकॉर्डर में नहीं है तो। तो यहाँ पे मैं रिकॉर्डर पे चली जाती हूँ, इसको अलाउ कर देती हूँ और थ्री लाइन पे जाके देख सकते हैं रिकॉर्डेड कॉल, यहाँ से प्ले क्लिक करके प्ले कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।